यदि वाक्य में अकर्मक संयुक्त क्रिया आई हो तब भी उस वाक्य के कर्ता के साथ ने चिन्ह का प्रयोग नहीं होता है। अब आप ये कहेंगे कि संयुक्त अकर्मक क्रिया क्या है। यदि दो क्रियाएं एक साथ आई हो और उसका अंतिम खंड अकर्मक हो तो वह क्रिया अकर्मक होती है। जैसे खा चुका, पढ़ सका, तो सका चुका इसका अंतिम खंड अकर्मक है, इसीलिए वैसी क्रिया संयुक्त अकर्मक क्रिया होती है। जैसे वह पुस्तक ले आया, देखिए ले आया यहाँ पर एक संयुक्त क्रिया है। ये लेना और आया ये दो क्रियाएं हैं। इस दो क्रियाओं के, के एक साथ आने से ये ले आया एक संयुक्त क्रिया है और इसका अंतिम खंड आया अकर्मक है, इसीलिए ले आया एक संयुक्त अकर्मक क्रिया है। इसीलिए ऐसी क्रियाओं के साथ आने वाले कर्ता के साथ ने चिन्ह का प्रयोग नहीं होगा। इसीलिए कौन ले आया तो वह, वह यहाँ पर कर्ता है, इसीलिए इस वह के साथ ने चिन्ह का प्रयोग नहीं हुआ है। उसी तरह से दूसरा वाक्य है मैं खा चुकूंगा। यहाँ पर देखिए खा चुकूंगा, खाना तो सकर्मक क्रिया है, किंतु चुकूंगा, चूकना जो है वह अकर्मक क्रिया है, इसीलिए खा चुकना या खा चुकूंगा संयुक्त अकर्मक क्रिया है। और जिस वाक्य में संयुक्त अकर्मक क्रिया आई हो उसके कर्ता के साथ ने चिन्ह का प्रयोग नहीं होता है, इसीलिए इस मैं कर्ता के साथ ने चिन्ह का प्रयोग नहीं होगा। उसी तरह से अगला वाक्य है वह पढ़ सकेगा। पढ़ना तो सकर्मक क्रिया है, किंतु सकना अकर्मक क्रिया है और पढ़ सकना संयुक्त अकर्मक क्रिया है। क्यों कि इसका अंतिम क्रिया सकना अकर्मक है, इसीलिए इस वाक्य के कर्ता के साथ भी ने चिन्ह का प्रयोग नहीं होगा। कौन पढ़ सकेगा तो वह, वह यहाँ पर कर्ता है, इसीलिए इसके साथ ने चिन्ह का प्रयोग नहीं हुआ है। अगला वाक्य है तुम खेलने लगा। खेलना यहाँ पर सकर्मक क्रिया है, किंतु लगना एक अकर्मक क्रिया है। ये खेलने लगना की अंतिम क्रिया लगना अकर्मक है, इसीलिए खेलने लगा एक अकर्मक संयुक्त क्रिया है, इसीलिए इसके कर्ता के साथ भी ने चिन्ह का प्रयोग नहीं होगा। कौन खेलने लगा? तुम। तुम यहाँ पर कर्ता है, इसीलिए इसके साथ ने चिन्ह का प्रयोग नहीं किया गया है।